सब्सक्राइब नाम पिंटु शिंग यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हैं नियूज लाइब दोस्तो चंद्रमा की धर्ती पर चंद्रयान थिरी शफलता पुर्वक सॉफ्ट लेंडिंग के बाद प्रेग्यान रुबर बाहरा चुका है और यह चांद की धर्ती पर एक्स्प्लोर कर रहा है इसरो लगतार प्रेग्यान पर नजर रख रहा है लेंडिंग के बाद से बिक्रम चंद्रमा के सतब की कई तस्बीर लिए है जिसमें लेंडिंग साइट का एक हिस्ता उसका अपना मेटल का चीन और उसकी चाया दिखाई बात करें तो खबरों के मताबिक लेंडर और प्रग्यान रोबर की लाइफ एक चंद्र दिवस है जो प्रिथिवी पर 14 दिनों के बराबर है टचडाउन के कुछ घंटों बाद रोबर प्रग्यान लेंडर से बाहर निकला इसमें कुछ समय लगा क्योंकि रोबर को तब तक इंतजार करना पड़ा जब तक कि लेंडर की लेंडिंग से उठी चंद्रमा के धूल नहीं जम गई चंद्रमा का गुरत्वा करशन प्रिथिवी के गुरत्वा करशन का एक अंस है और इसलिए धूल को नस्ट होने में ज्यादा समय लगता है रोबर आ गया है अब क्या चंद्रमा की सतर से डेटा एकठा करेगा और उसलिए लेंडर तक भेजेगा इसके बाद ये अजदानकारी इस रोग को भेज दी जाएगी फर्स्ट पोस्ट के खबर के मताबिक रोबर प्रग्यान रोबर चंद्रमा की सतर पर सफर करेगा इन शीटु एक्स्परिमेंट कर इसमें एक अलफा पार्टिकल एक्सरे स्प्रेक्ट्रमीटर लगा है जो रासायनिक सनचना और अनुमानित सनचना को प्रगट करेगा जिसे चंद्रमा की सतर को बेहतर ढंक से समझने में मदद मिलेगा अब बात करते हैं कि 14 दिन बाद क्या होगा लेंड और रोबर का अब दिन धीमी होने की संभावना है इस रोख के बेग्ञानिकों का मानना है कि ऐसी संभावना है कि लेंडर और रोबर अपने मिशन की आवदी के बाद भी काम कर सकते हैं जब चंद्रमा पर फिर से दिन होगा और जैसे ही सूरे होगा वो एक बार फिर से एक्टिम हो सकते हैं तो यह करे लों के सवाल था कि जब वहां बेरात हो जाएगा तो क्या करेगा लेंडर और रोबर तो इस तरीके के जानकारी है बाकी इस पर अपकी राए कमेंट बॉक्स में थाने बादेगा